नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आपके अपने YouTube channel शिक्षक भर्ती के चैनल, आपके अपने परिवार our family में jaiswal coaching center में स्वागत अभिनंदन है। दोस्तों बात करेंगे Hindi Grammar के mock test की। और दोस्तों शुरू करो अंताक्षरी लेके मारा माँ सरस्वती जी का नाम, और सिलेक्शन पाने के लिए और अध्यापक अध्यापिका बनने के लिए, शिक्षक शिक्षिका बनने के लिए पढ़ा करो सुबह और शाम। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सभी मित्रों का welcome, अभिनंदन है। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों हर एक व्यक्ति जिसका सपना अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, jaiswal sir सभी को नमन करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपकी Hindi Grammar की पार्ट नंबर 18 क्लास है, 18वीं क्लास है। आपको पता है हर प्रत्येक क्लास में 30 क्वेश्चन करते हैं, मॉक क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। और अंत में एक मॉक क्वेश्चन रहेगा जो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों ctet के बेस्ट सीरीज अगर ऑफलाइन चाहते हैं तो आप, अ, परीक्षा ऐप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। वहाँ पे आपको jaiswal sir 50 कोड के साथ 50% ऑफ मिलेगा। साथ ही साथ varg 3 के लिए भी, samvida शिक्षक के लिए भी टेस्ट सीरीज के लिए आप परीक्षा ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। jaiswal sir 50 कोड के साथ आपको 50% ऑफ मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपकी ये Hindi Grammar की टॉस, अ, क्लास जो है। पहला, अ, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो एक बार प्यारा सा प्यारा भरा एक सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दिल से एक बार दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। चलिए पहला प्रश्न दोस्तों, हमेशा रहने वाला, हम बात कर रहे हैं हमेशा रहने वाले की, शाश्वत, ठीक है, समसायिक, प्रणदा, पार्थिव। जो आप यहाँ पे स्टडी करेंगे, जो आप यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे, वो हमेशा आपके माइंड में स्टोर कर रहेगा, यानी कि हमेशा रहेगा। यानी हमेशा रहने वाले को क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको शाश्वत बोलते हैं। हमेशा रहने वाले को क्या बोला जाता है, शाश्वत बोला जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने कमेंट किया है, ठीक है। चलिए बहुत धन्यवाद। दूसरा प्रश्न है, अंकेक्षक की बात करते हैं और ऐसे प्रश्न दोस्तों आप जो आपके अपठित गद्यांश पद्यांश में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अंकेक्षक की बात करते हैं। अंकेक्षक आय व्यय के आंकड़ों की जांच करने वाला होता है, अंगरक्षों का कर्म निर्धारित करने वाला होता है, अंकों के साथ खेलने वाला होता है या गणना करने वाला होता है। तो अंकेक्षक की बात करते हैं तो अंकेक्षक क्या होता है, अंकेक्षक जो होता है दोस्तों वह क्या होता है, आय व्यय के आंकड़ों को जांच करने वाले को एक शब्द में क्या बोलते हैं, अंकेक्षक बोलते हैं। ये सभी लोग नोट कर लेंगे और ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है जिजीविषा की बात करते हैं। जीवन से मुक्त, जीवन से मुक्त की इच्छा को जिजीविषा बोलते हैं, जीवन की इच्छा की बोलते हैं, जीविका कमाने की इच्छा या आपके किसी चीज को पाने की तीव्र उत्कंठा को बोलते हैं। तो जिजीविषा किसको बोलते हैं प्यारे मित्रों, सभी लोग कमेंट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। और अंत में बताना भी है कि 30 में से आज की क्लास में कितना स्कोर है। अगर आपका 25 प्लस है तो बिल्कुल सही ट्रैक पे आप चल रहे हैं। अगर 25 से कम है तो आज पूरी रात सोना नहीं है, सारी प्लेलिस्ट एक बार में ख़त्म कर देना है, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। बात करेंगे जिजीविषा की।
तो जिजीविषा दोस्तों किसको बोलते हैं? जिजीविषा उसको बोलते हैं जीने की इच्छा। जिसको जीवन की इच्छा होती है, जीने की इच्छा होती है, उसको एक शब्द में जिजीविषा बोलते हैं। पहला ऑप्शन क्या यहाँ पे? सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, प्यारा सा प्रश्न है, पार्थिव की बात करते हैं। जिसका संबंध मनुष्य से हो उसको पार्थिव बोलते हैं, जिसका संबंध पृथ्वी से हो, जिसका संबंध ईश्वर से हो या जिसका संबंध प्रथा से हो। हम पार्थिव पटेल की बात नहीं कर रहे हैं, क्रिकेटर पार्थिव पटेल की नहीं बात कर रहे हैं। हम हिंदी में जो शब्द आपका पार्थिव होता है, पार्थिव एक शब्द किसे बोलते हैं? तो जिसका संबंध पृथ्वी से होता है उसको एक शब्द में पार्थिव बोलते हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन, पार्थिव फिर से रिपीट हो गया, मिसप्रिंट। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अनुपम बहुत अनुपम बहुत ध्यान से पुस्तक पढ़ रहा था। अनुपम क्या है? एक बालक है, जो लड़का है, बहुत ध्यान से पुस्तक पढ़ रहा था। हो सकता है आप में किसी का नाम हो अनुपम, मान लीजिए आप ही हैं, बहुत ध्यान से पुस्तक पढ़ रहे हैं, तो यह क्या कहलाएगा? सरलता कहलाएगा, धैर्य कहलाएगा, तन्मयता कहलाएगा या धीरज कहलाएगा। तो कोई भी व्यक्ति जब बहुत ही ध्यानपूर्वक पुस्तक पढ़ता है तो वह आपका तन्मयता के साथ पढ़ता है। ठीक है, ध्यान से पुस्तक, यानी जो ध्यान शब्द यहाँ पे ऐड हो गया, जुड़ गया, वह क्या कहलाएगा? तन्मयता से पढ़ रहा है। ठीक है, यानी तन मन से पढ़ रहा है आपके, बिल्कुल सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पलकों को गिराए बगैर। क्या प्रश्न है? पलकों के या पलकों को गिराए बगैर, अपलक बोलते हैं, उन्मीलत बोलते हैं, निमीलत बोलते हैं, आपका जो ए, निर्निमेष बोलते हैं। आप लोग देखते हैं कभी-कभी गेम्स होता है खेल कि आपको पलक देखते हैं, सामने दो व्यक्ति को कर देते हैं, अपोजिट फीमेल मेल कर देते हैं, मेल मेल, ज़्यादातर अपोजिट करते हैं, मेल और फीमेल बैठा देंगे और उसको देखेंगे कौन पहले पलक गिराता है। ठीक है, तो ये एक हो गया गेम होता है। लेकिन पलकों के गिराए बगैर को क्या बोलते हैं? उसको दोस्तों बोला जाता है आपका निर्निमेष बोलते हैं। जो पलकों के गिराए बगैर क्या बोलेंगे? एक शब्द में निर्निमेष बोलेंगे। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। किसी विषय की पूर्ति छानबीन करना, अगर कोई भी विषय है उसकी पूरी छानबीन करना, जैसे आपके पुलिस वगैरह करते हैं लोग, देखते होंगे कोई घटना हो जाती तो उसकी पूरी छानबीन की जाती है, यानी किसी विषय की पूरी छानबीन करना उसे विवेचन कहते हैं, विश्लेषण कहते हैं, सीमांसा कहते हैं या समीक्षा कहते हैं। तो देखिए सभी लोग जानते हैं, आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ दोस्तों, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। तो दोस्तों किसी विषय की पूरी छानबीन करना क्या कहलाता है? विवेचन कहलाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। जिसके पास कुछ ना हो, भैया जिसके पास कुछ ना हो, शून्य है, जीरो, अंडा, अंडा की बात कर रहे हैं, गोला बटे गोला। आपने देखा होगा कोई बच्चे में, सर मेरे को ठीक है कितना टेस्ट मिला है, तो बोलते हैं अंडा मिला है, जीरो मिला है तेरे को, ठीक है जीरो मिला है आपको। तो जिसके पास कुछ ना हो उसको क्या बोलते हैं? बहुत सारे बच्चे यहाँ पे निर्धन कर देते हैं।
ठीक है, और जो बेसब्र वाले होते हैं वो सी ऑप्शन कर देते हैं, जिनको सब्र नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो निर्धन किसको बोलते हैं? धनी व्यक्ति को। अगर यहाँ पे होता जिसके पास धन ना हो तो आप निर्धन करते, लेकिन प्रश्न पूछा गया जिसके पास कुछ ना हो, ठीक है, तो अत्यधिक गरीब व्यक्ति हो उसके क्या बोलते हैं? उसे अकिंचन बोला जाता है। जी हाँ दोस्तों, जिसके पास कुछ ना हो अकिंचन बोलते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, क्षेपक की बात करेंगे। दूसरों को क्षमा देने कर देने वाला, शत्रु पर घातक वार करने वाला, या किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग या किसी व्यक्ति द्वारा छोड़े गए शेष कार्य को। <clears throat> तो क्षेपक दोस्तों किसको बोलते हैं? किसी अन्य या किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जो जोड़ा गया भाग होता है उसको क्षेपक बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए सभी ग्रुप में। आपका अपना परिवार है, आवर फैमिली है। अब दोस्तों अगला प्रश्न है, जिस तर्क का कोई जवाब न हो। जी हाँ दोस्तों, जिस तर्क का कोई जवाब हो न हो, जोरदार, तीखा, सटीक या अकाट्य की बात करेंगे। तो जिस तर्क का कोई जवाब न हो, जैसे आपका कोई तर्क है, मान लीजिए कर देते हैं, चार दस लोग दोस्त यार बैठे हैं, वहां पे आपने तर्क कर दिया, ऐसा एक तर्क कर दिया कि किसी के पास जवाब नहीं, बिल्कुल ताले लगे गए, ताला लग गया सभी के जवाब पे, सभी के जुबान पे ताला लग गया। ठीक है, तो जिस तर्क का कोई जवाब न हो उसे क्या बोलते हैं? अकाट्य बोलते हैं, अकाट्य बोलते हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगला प्यारा सा प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा कि ऐसा रोग जिसका उपचार संभव न हो। दोस्तों ध्यान पूरा कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और बताना है इसका आंसर कि ऐसा रोग जिसका उपचार संभव ना हो उसको अरोगी बोलेंगे, अतिरोगी बोलेंगे, विरोगी बोलेंगे, असाध्य की बोलेंगे। कहते हैं ना साध्य पुरुष, साध्य पुरुष यानी कि उन्होंने साध लिया हो, और ऐसा रोग जिसका उपचार ना हो यानी असाध्य है, क्या कहलाएगा? असाध्य कहलाएगा। भैया ऐसा रोग जिसका उपचार ही नहीं है, जैसे आपके कोरोना भी चल रहा था, कोरोना भी वैक्सीन आ चुकी है, लगने लगी है, ठीक है, तो ये क्या हो, इसका असाध्य था, लेकिन अब क्या इसका उपचार तो संभव है, तो ये साध्य हो गया। लेकिन अगर ऐसा रोग आए कि जिसका उपचार ही संभव न हो, वह क्या कहलाता है? असाध्य कहलाता है। आप देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, ताजमहल का अद्भुत नमूना है। ताजमहल शिल्पकला का अद्भुत नमूना है, मूर्तिकला का अद्भुत नमूना है, चित्रकला का अद्भुत नमूना है, या आपके स्थापत्य कला का अद्भुत नमूना नमूना है। ठीक है, अब आपका कमेंट यहाँ पे जवाब देगा। कमेंट बॉक्स मेरे को भैया सुबह शाम आके चिल्ला के बोलता है कि आपके जो ये, ठीक है, ये फैमिली वाले लोग हैं, ठीक है, ये शिक्षक हैं जो भावी अध्यापक अध्यापिका बनने जा रहे, कमेंट बहुत थोड़ा कम करते हैं। तो दोस्तों ठीक है, इनका भी आंसर दे लीजिएगा, कमेंट भरपूर करें। तो ताजमहल का अद्भुत नमूना क्या कहलाएगा दोस्तों? ताजमहल स्थापत्य कला का अद्भुत नमूना कहलाएगा। क्या कहलाएगा? स्थापत्य, स्थापत्य कला। कोई देखो शिल्प कला कर देता है, कोई मूर्ति कला करेगा, कोई चित्रकला, लेकिन जो राइट ऑप्शन है कि ताजमहल क्या है, स्थापत्य कला का एक अद्भुत नमूना कहलाएगा। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न प्यारा सा प्रश्न है, उदय शंकर भट्ट हिंदी साहित्य के प्रमुख हैं। जो आपके उदय शंकर भट्ट साहब जी हैं, ये हिंदी साहित्य के प्रमुख कहानीकार हैं, निबंधकार हैं, उपन्यासकार हैं या नाटककार हैं। तो हम आपके कमेंट द्वारा इनका जवाब, इनका आंसर, इनका उत्तर जानना चाहते हैं कि उदय शंकर भट्ट हिंदी साहित्य के प्रमुख नाटककार कहे जाते हैं। ठीक है, कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे। रविन्द्रनाथ टैगोर का नाम सांस्कृतिक एवं जगत में सदा अविस्मरणीय रहेगा। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न पूछा गया, ध्यानपूर्वक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक सेशन चल रहा है। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर का नाम सांस्कृतिक एवं की खाली स्थान जगत में सदा अव-, अविस्मरणीय रहेगा। तो सांस्कृतिक एवं दर्शन में, संगीत में, साहित्यिक में, चित्रकला में। तो सभी लोग जानते हैं कि जब भी हम रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करते हैं, संस्कृत एवं साहित्यिक जगत में सदा अविस्मरणीय रहेगा, यानी आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगला प्रश्न प्यारा सा प्रश्न है कि ये आज क्या दिया गया, ध्यानपूर्वक देखिएगा क्या पूछा गया है। अनथक परिश्रम और सतत से व्यक्ति सफलता की चरम सीमा को पा लेता है। सतत से, सतत व्यवसाय से, सतत अध्यवसाय से, सतत आपके समवाय से या सतत संख्या से। तो अन-, अनथक परिश्रम और सतत क्या है, अध्यवसाय से व्यक्ति सफलता की चरम सीमा को पा सकता है। राइट ऑप्शन हम सी के, ए, बी के ऑप्शन के साथ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न। केवल पुस्तकीय ज्ञान छात्रों की मौलिक प्रतिभा का नहीं कर सकता है। जो दोस्तों केवल पुस्तकीय ज्ञान होता है वह छात्रों की मौलिक प्रतिभा का अमर्ष नहीं कर सकता है, उन्मेष नहीं कर सकता है, पीयूष नहीं कर सकता है या आपका प्रत्यूष नहीं कर सकता है। ये खाली स्थान में कौन सा ऑप्शन आप फिलअप करेंगे? चार ऑप्शन दिए रहेंगे। ठीक है, और आपको पता है एक घोड़ा होता है, रेस का घोड़ा होता है जिसके चार पैर होते हैं, लेकिन जब घोड़ा रेस में जीतता है तो उस घुड़सवार को बोलते हैं भैया ये घुड़सवार अच्छा है। ठीक है, इसने जीत लिया। लेकिन चार ऑप्शन है, लेकिन चार पैर घोड़े के दौड़ रहे हैं और जब आप किसका जा रहा है, इसका जो मालिक है जो उस घुड़सवारे को दौड़ा रहा है, ठीक है, तो क्या कर रहा है, उसको जिता रहा है। अर्थात केवल पुस्तकी ज्ञान छात्रों की मौलिक प्रतिभा का सही नहीं कर सकता, वह दोस्तों उन्मेष को है नहीं करता, प्रतिभा का उन्मेष नहीं करता है। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मौलिक प्रतिभा के साथ उन्मेष शब्द आएगा, क्योंकि कोई बाह्य शक्ति व्यक्ति की मूल क्षमता को समाप्त नहीं कर सकती है। सही विकल्प इसलिए केवल पुस्तकीय ज्ञान छात्रों की मौलिक प्रतिभा का उन्मेष नहीं कर सकता है। अगला प्रश्न है, देवानंद की काम के प्रति लगन और निष्ठा है। तो देवानंद की काम के प्रति लगन और निष्ठा दयनीय है, अनुकरणीय है, शोभनीय है, हास्यपद है। भैया ये बताइए, अगर आप अगर पढ़ने पर आपका जो काम है स्टडी करना, पढ़ना, काम के प्रति लगन बेहतरीन है, ठीक है, तो आपकी लगन और निष्ठा को क्या बोलेंगे? दयनीय बोलेंगे क्या? दयनीय तो नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दया भाव तो आप कर नहीं रहे हैं, ठीक है, आप यहाँ पे शोभा सुंदरता तो कर नहीं रहे हैं, आप यहाँ पे कोई कॉमेडी या कोई ऐसा टॉपिक या चुटकुले तो नहीं सुना रहे हैं। तो देवानंद की काम के प्रति लगन और निष्ठा क्या कहलाएगी? अनुकरणीय कहलाएगी। कोई व्यक्ति अच्छा व्यक्ति है, ठीक है, अब सुभाष चंद्र बोस जी हो गए, ठीक है, हमारे जो डॉक्टर साहब जी हो गए, अंबेडकर जी, हम उनके क्या करते हैं, उनके प्रति जो लगन और निष्ठा है उनका क्या करें, अनुकरण करना, अनुकरण करना सीखना। बच्चा अगर कोई आप शिक्षक हैं, आप शिक्षक अध्यापिका बनेंगे, आपके साथ जो बच्चा है आप जो पढ़ाएंगे बच्चा आपका अनुकरण करेगा यानी सीखेगा। तो देवानंद के काम के प्रति लगन और निष्ठा अनुकरणीय कहलाएगी, मतलब उनसे सीखना चाहिए, कॉपी करना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। कमल का सौंदर्य भंवरे को ही आकर्षित कर सकता है, भैंसे को नहीं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, टॉपिकली ये बढ़िया अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। कमल का सौंदर्य भंवरे को ही आकर्षित करता है, यानी कमल को जो सौंदर्य सुंदरता है वह भंवर को ही आकर्षित करेगा, भैंस को नहीं। भैंस जाके कमल को सूंघेंगे नहीं, कमल को कौन सूंघेगा? भंवर ही सूंघेंगे। अर्थात यहाँ पे क्या कहलाएगा? शौम रम सौरभ सुकुमार, तो यहाँ पे क्या कहलाएगा? सौरभ की बात करेंगे, सी ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों कि विज्ञान ने ऐश्वर्य के साधन सुलभ करा दिए हैं, परंतु संवेदनशीलता दिन प्रतिदिन होती जा रही है। हमारा जो विज्ञान है, साइंटिस्ट है, उन्हें ऐश्वर्य के साधन तो सुलभ करा दिए हैं, परंतु संवेदनशीलता दिन प्रतिदिन दुर्गम होती जा रही है, दुर्लभ होती जा रही है, विलंब होती जा रही है या अलभ्य होती जा रही है। तो आपके यहाँ पे आपका ओपिनियन क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में, बिल्कुल कमेंट बॉक्स आपका इंतजार कर रहा है कि फटाफट टाइप करिए ए बी सी डी दुर्गम, दुर्लभ, विलंब, अलभ क्या होगा। तो राइट ऑप्शन जाएंगे, दुर्लभ की बात करेंगे। तो विज्ञान ऐश्वर्य के साधन सुलभ तो करा रहा है, परंतु संवेदनशीलता दिन प्रति क्या हो रही दोस्तों? दुर्लभ होती जा रही है। संवेदनशीलता क्या हो रहा है? दुर्लभ होता जा रहा है। अगला प्रश्न आ चुका है कि विश्व में की ही प्रधानता है, जो हमारा विश्व है, वर्ल्ड है, उसमें ज्ञान की प्रधानता है, धर्म की, कर्म की, वाणी की। अब यहाँ पे देखिए, जानते हैं आंसर कैसा आता है दोस्तों? आंसर ये आता है, जो व्यक्ति ज्ञानी होता है, समझता अपने आप को मैं ज्ञानवान हूँ, तो वह विश्व में ज्ञान की प्रधानता दे देता है। जो व्यक्ति धर्म को मानता है वह धर्म की करता है, जो व्यक्ति कर्म की मानता है वो करता है, जो वाणी की मानता है वो करता है। लेकिन इन सब पे भारी कौन पड़ेगा? ज्ञान, धर्म, कर्म, वाणी, इन चारों पे एक जो भारी पड़ेगा, सब पे भारी पड़ता है, वो क्या है? आपका कर्म। दोस्तों अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो आपके पास ज्ञान भी आएगा, आपका धर्म भी अच्छा है, आपकी वाणी भी अच्छी है, इसलिए आपके कर्म अच्छे होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, आप राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा योगदान है, ठीक है। आप दोस्तों राष्ट्र की पीढ़ी हैं, आप लोग राष्ट्र के निर्माता हैं, आप सभी को नमन है, जय हिंद है। तो विश्व में दोस्तों कर्म की प्रधानता होती, कर्म की ही प्रधानता होगी, सी ऑप्शन सही होगा।
वैज्ञानिकों ने अब जीवों में गुणों का समावेश करने की क्षमता प्राप्त कर ली है। तो वैज्ञानिकों ने अब जीवों में किन गुणों का समावेश करने की क्षमता प्राप्त कर ली है? अनुपातिक गुणों का, अनुश्राविक गुणों का, अनुषंगिक गुणों का या अनुवंशिक गुणों का। तो दोस्तों क्या होगा इसका जवाब? इसका कमेंट बॉक्स में आंसर आप सभी को बताना है। तो वैज्ञानिकों ने अब जीवों में किन गुणों का समावेशन करने की क्षमता प्राप्त कर ली है? वो आपका अनुपातिक न होकर अनुवांशिक हो जाएगा। तो वैज्ञानिकों ने अब जीवों में क्या है, जीवों में कौन आएगा भैया? आप भी हम भी आएंगे, ठीक है, गाय बकरी भैंस ये सब जीव में आएंगे, कीड़े मकोड़े जितने भी जीव हैं ये सभी जीव में आ जाएंगे। तो अब वैज्ञानिकों ने अब जीवों में क्या है, अनुवांशिक गुणों का भी समावेशन करने की क्षमता कर ली है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि रामायण और महाभारत का समय हो गया है पर ये ग्रंथ अभी तक नहीं नए हैं। अर्थात रामायण और महाभारत का समय क्या हो गया है? अतीत हो गया है, अभितूत हो गया है, अभिनीत हो गया है या कालातीत हो गया है। तो यहाँ पर समझने वाली बात है दोस्तों कि रामायण और महाभारत का समय कालातीत हो गया है। काल यानी समय, अतीत यानी पुराना समय हो गया है, बहुत पुराना बीत गया है, पर ये ग्रंथ अभी तक नए हैं। ठीक है, ये एक शब्द उठा लिया गया है और इस शब्द में खाली स्थान शब्द में दे दिया गया। ठीक है, और यहाँ पे आपका जो है राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, कालातीत हो जाएगा। क्योंकि रामायण और महाभारत हिंदी के पौराणिक ग्रंथ हैं और इनकी लेखनी के युगों बीत गए, मगर आज भी इनकी प्रासंगिकता कायम है। इन ग्रंथों का आयाम इतना विस्तृत है कि यह काल से भी परे हो गए हैं। यही कारण है कि इन ग्रंथों को कालातीत कहा जाता है। अतः सही विकल्प कालातीत होगा। दोस्तों आप लोग देखे होंगे जब ये लॉकडाउन चला था तो रामायण का एक पार्ट चला था, फिर से शुरू किया गया था रामायण का। ठीक है, तो घर में हम तो घर में भैया सुरक्षित थे, घर में रहना भी पड़ा था, रहना पड़ता था। तो ये एक रामायण का जो पार्ट चला तो सभी लोगों ने खूब सबसे ज़्यादा देखा गया था। ठीक है, इसको आप रैंक देखेंगे, गूगल में सर्च करेंगे तो आपको सारी चीज़ मिल जाएगी। ठीक है, तो इसका अभी भी सारा कुछ है, आप समझते हैं क्योंकि आप लोग ज्ञानी हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। पिता ने पुत्र के प्रमाण का उत्तर में दिया। देखिए कोई पिता होता है, एक पिता है, पिता ने पुत्र के प्रणाम का, सॉरी क्षमा चाहता हूँ, यहाँ पे प्रणाम लिखा हुआ, प्रमाण ना हो कि यहाँ पे क्या है, प्रणाम लिखा हुआ है। तो पिता, पिता ने पुत्र को प्रणाम का उत्तर किसमें दिया? अभिवाव-, अभिवादन में, अवनीश में, बख्शीश में या स्नेहाशीष में। तो कोई भी पिता है अपने पुत्र का अगर पुत्र अगर आशीर्वाद लेगा, ठीक है, अब आप अपने पिता के जब आशीर्वाद लेंगे आप लोग या आपका बच्चा आपका लेगा आशीर्वाद, तो एक पिता होने के नाते क्या उत्तर होगा आपका? स्नेहाशीष होना चाहिए, स्नेह पूरा का आशीष, यानी हमेशा खुश रहो। ठीक है, हमेशा ये आशीर्वाद होता है।
और अगला प्रश्न है कि अपने जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए तुम्हें परिश्रम करना पड़ेगा, अथाह परिश्रम करना पड़ेगा, अक्षुण्ण, अथक या अपार। भैया हमें सिलेक्शन पाना चाहिए, जितना परिश्रम करना पड़े परिश्रम करेंगे हम, और हम आपके साथ खड़े हैं, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन दोस्तों सर्वोपरि है, आपका अपना परिवार है, अवर फैमिली है, ओनली वन शिक्षकों का परिवार है, ठीक है। तो अपने जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, यानी हमें, आपको, हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अथक परिश्रम करना पड़ेगा। अथक, अथक मतलब क्या होता है, थकना नहीं है, थकना नहीं है कि भैया आज मेरा सिर दर्द कर रहा है, आज हमें नहीं पढ़ना, आज हमें वीडियो नहीं देखना है, आज हमारा पैर दर्द कर रहा है, थोड़ा सा चोट लग गई है, आज थोड़ा आराम कर लेते हैं, दर्द की गोली ले लेते हैं। लेकिन भैया अगर परिश्रम सफलता पाना है, कोई भी आपका उद्देश्य है, उसके लिए आपको अथक परिश्रम करना पड़ेगा, ठीक है। सर्वथा 101% सत्य एंड प्योर एंड श्योर है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। दैनिक जीवन में जो व्यक्ति को स्थान देता है उसकी कलात्मक रुचि का विकास होता है। अब यहाँ पे देखिए, दैनिक जीवन में जो व्यक्ति किसको स्थान देता है, शील, सौंदर्य, स्वार्थ, शक्ति, ठीक है, अब हमें नहीं पता है। तो एक चीज और दी है, उसकी कलात्मक रुचि। देखिए कलात्मक रुचि का संबंध किससे होता है, शील से होगा, सौंदर्य से, स्वार्थ का, शक्ति से। तो कलात्मक जो रुचि होगी, कला का संबंध किससे होता है, सौंदर्यता का होता है। यानी कोई भी अगर कला है आप उसको देखेंगे, उसकी क्या है, सुंदरता का, उसकी कलात्मक मतलब कला का सुंदरता का बहुत ही संबंध है, ठीक है, क्योंकि यह यहाँ पे रुचि भी साथ में है। तो क्या हो जाएगा, दैनिक जीवन में जो व्यक्ति सौंदर्य को स्थान देता है उसकी कलात्मक रुचि का विकास होता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं तीन चार प्रश्न और ध्यानपूर्वक देखिएगा, एक अंत में मॉक क्वेश्चन भी रहेगा आपका। मुगलों की सेनाओं में नर्तकियां रण क्षेत्र भी विलास भूमि में कर देती हैं, ठीक है, परित्यक्त कर देती हैं, परिगणित कर देती हैं, परिणित कर देती हैं या परिणत कर देती हैं। आप लोग जानते हैं, ठीक है, जो इंद्र के ज़माने में जो नर्तकियां होती थी, ठीक है, अप्सराएं जो होती थी, वही यहाँ पे, यहाँ पे एक शब्द लाया गया है, वहीं से एक लाइन है कि मुगलों की सेनाओं में अगर नर्तिका रण क्षेत्र में भी विलास भूमि क्या कर देती थी, तो वहाँ पे परिणित कर देती थी कि परिणत की परिगणित या परित्यक्त, राइट ऑप्शन जाएगा, परिणत कर देती रही, ठीक है, विलास भूमि में क्या कर देती रही, परिणत कर देती थी। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों क्लास कैसी है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और आपने अभी तक भी वीडियो लाइक नहीं किया है, ठीक है, अगर आपका ध्यान में नहीं आया वीडियो लाइक करना तो ज़रूर कीजिए दोस्तों, ठीक है। आपका फीडबैक मिलता है, आपका सपोर्ट मिलता है, आपका स्नेह मिलता है, ठीक है। सभी धर्मों में प्रवणता को महत्व दिया गया है। सभी धर्मों में आचार प्रवणता को, विचार प्रवणता को, सत्कार प्रवणता को या व्यवहार प्रवणता को महत्व दिया गया है। तो सभी धर्मों में किसको प्रवणता का महत्व दिया गया है? तो सभी धर्मों में दोस्तों व्यवहार प्रवणता को महत्व दिया गया है, व्यवहार सभी में, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अब देखते हैं अगला प्रश्न। ज्यों ज्यों व्यक्ति के अनुभवों में विस्तार होता है उसके समक्ष नए नए खुलते हैं। तो ज्यों ज्यों व्यक्ति के अनुभवों में विस्तार होता है उसके समक्ष नए नए क्षितिज खुलते हैं, अंतरिक्ष खुलते हैं, आवरण खुलते हैं या ध्यावंत खुलते हैं। सभी लोग कमेंट करेंगे। तो ज्यों ज्यों व्यक्ति के अनुभव में विस्तार होता है उसके समक्ष नए नए क्या खुलते हैं? क्षितिज खुलते हैं। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। जितना आप पढ़ेंगे, जितना आप यहाँ पे स्टडी करेंगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, यानी ज्यों ज्यों व्यक्ति के अनुभव में विस्तार होता है उसके समक्ष नए नए क्षितिज खुलते जाते हैं। क्षितिज मतलब होता है रास्ता, ठीक है। अब ये आ गया मॉक क्वेश्चन, आ गया आपका सबसे स्नेह प्रिय क्वेश्चन, मॉक क्वेश्चन आ चुका है, सबका स्नेह प्रिय क्वेश्चन मॉक क्वेश्चन दोस्तों। और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि मानव हृदय का जगत जगत जैसा नहीं है। बहुत ही इंटरेस्टेड क्वेश्चन है, आप सरलता से मत लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। इंटरेस्टेड क्वेश्चन है कि मानव हृदय का जगत प्रत्यक्ष जगत जैसा नहीं है, परोक्ष जगत जैसा नहीं हो, अनुभूत जगत जैसा या अदृश्य जगत जैसा। तो किस मानव हृदय का जगत जो है, यानी आपका हमारा जो हृदय का जगत है वह किस जगत जैसा नहीं, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों ये क्लास आपको कैसी लगी, ठीक है, कमेंट बॉक्स में और लाइक शेयर करके माध्यम से जरूर यहाँ पे बता दीजिए। और ऐसी क्लासेस बेस्ट तैयारी के लिए, सिलेक्शन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका अपना परिवार, अपने परिवार को शेयर करें दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।